व्हाट्सअप गाइस, अगर आप भी यूट्यूब से पैसा कमाना चाहते हैं और बिना अपना खुद का वीडियो बनाए दूसरे का वीडियो अपलोड करके, दूसरे के वीडियो में कुछ ज़्यादा क्रिएटिविटी दिखा के, कमेंट्री करके और पैसा कमाना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं। लेकिन सही तरीका क्या है मैं आपको बताने वाला हूं। और ऐसे बहुत सारे चैनल हैं जो इंडिया में है और उनके सब्सक्राइबर मिलियन हैं, मतलब कि दो तीन चार मिलियन सब्सक्राइबर है। वो क्या करते हैं, दूसरे का वीडियो अपलोड करते हैं और महीने के दो तीन लाख रुपए कमा रहे हैं। अब आप भी कमा सकते हैं ये ट्रिक अपना के। जो लोग ये ट्रिक अपना रहे हैं बहुत ही आसानी से पैसे कमा रहे हैं। और बहुत लोग डरते हैं दूसरे का वीडियो डालने से, मतलब कि दोस्तों उन्हें डर लगता है कॉपीराइट का, कॉपीराइट स्ट्राइक ना आ जाए, क्लेम ना आ जाए। इसी डर से वो दूसरे का वीडियो अपलोड नहीं करते, म्यूजिक अपलोड नहीं करते, या दोस्तों कोई भी छोटा सा फ़ोटो अपलोड नहीं करना चाहते। लेकिन अगर आपको यूट्यूब का सही तरीके से गाइडलाइन पता है, मतलब कि जो पॉलिसी होता है, अगर आपको पता है क्या कहता है पॉलिसी, तो आप आसानी से यूज़ कर सकते हैं और आपको कोई स्ट्राइक या कॉपीराइट क्लेम नहीं आएगा। बस आपको गाइडलाइन को ध्यान में रखना होगा और गाइडलाइन क्या कहता है उसे ही देख के और उसे पढ़ के आपको वीडियो को अपलोड करना है। जितने भी क्रिएटर हैं जो दूसरा का वीडियो अपलोड करके पैसे कमा रहे हैं वो गाइडलाइन को यूज़ करते हैं, उनको कॉपीराइट स्ट्राइक नहीं आता, ना उनके वीडियो में कोई कॉपीराइट क्लेम आता है। और ये चीज़ लीगल है और आप भी कर सकते हैं। पहले यूट्यूब पर आप सिर्फ 10 सेकेंड का एक छोटा सा क्लिप अपने वीडियो में लगा सकते हैं, मतलब कि क्लिप पूरा वीडियो उठा के अपने वीडियो मत डालिएगा। दूसरे का पूरा वीडियो अपने वीडियो में अगर डाल देते हैं तो यहाँ पर स्ट्राइक आ जाता है। लेकिन अगर आप उसका थोड़ा सा हिस्सा, मतलब कि हंड्रेड परसेंट में से दस परसेंट आप यूज़ करते हैं अपने वीडियो में और वहाँ पर बताते हैं कि ये सिर्फ एजुकेशनल पर्पज़ के लिए है, न्यूज़ के लिए है, तब आप यूज़ कर सकते हैं। पहले था, अब नहीं है दोस्तों। अब दोस्तों आप बहुत ही एक दो मिनट तक यूज़ कर सकते हैं क्लिप को। एक क्लिप, दो क्लिप, तीन क्लिप जोड़ के वीडियो बनाइएगा तो पूरा वीडियो हो जाएगा। समझ लीजिए कि एक दूसरे का बंदे का वीडियो है और आप चाहते हैं उसका वीडियो अपने वीडियो में डालना, तो उसके वीडियो में 10 परसेंट तक डालिएगा, उससे ज़्यादा लंबा मत करिएगा। लंबा कर सकते हैं लेकिन दोस्तों वहाँ पर आपको कमेंट्री भी करना होगा और उस वीडियो का जो वॉइस है उसके म्यूट कर देना है। इंडिया में सौ से ज़्यादा ऐसे चैनल है जो फैक्ट के बारे में बताते हैं। अब फैक्ट के बारे में बताते तो हैं लेकिन वीडियो कहाँ से लाते हैं, फ़ोटो कहाँ से लाते हैं, वो दोस्तों दूसरे का वीडियो जो यूट्यूब का वीडियो रहता है उनमें से लेकर करते हैं, या दोस्तों दूसरे वेबसाइट से या दूसरे वीडियो प्लेटफॉर्म जो होता है जैसे डेली मोशन हो गया, बहुत सारे हैं, इंटरनेशनल भी हैं, वहाँ से उठाते हैं और अपने वीडियो में डाल देते हैं। आपने देखा होगा कि बहुत चौंकाने वाले वीडियो रहते हैं और ऐसा वीडियो तो कोई बना नहीं सकता, इसीलिए दोस्तों वो यूज करते हैं और आपको दिखाते हैं फैक्ट वाले चीज़ों में। तो क्या करते हैं, वो नीचे डिस्क्लेमर में लिख देते हैं कि ये सिर्फ एजुकेशनल पर्पज़ के लिए बनाया है वीडियो और आप भी ऐसा कर सकते हैं। बस आपको एक काम करना होगा कि जैसे जब वीडियो आप दूसरे का ले रहे हैं उसमें आपको कमेंट्री भी करना है, अपना खुद का थोड़ा बहुत डालना है। अब दोस्तों कैसे आप म्यूजिक सॉन्ग को यूज़ करेंगे, जो सॉन्ग होता है बॉलीवुड का या दोस्तों कोई मूवी हो गया उसका क्लिप कैसे यूज़ करेंगे। आप 10 सेकेंड तक यूज़ कर सकते हो, उससे ज़्यादा भी यूज़ कर सकते हैं। बस दोस्तों आपको उसका जो साउंड है उसको म्यूट कर देना है। म्यूट करने के बाद खुद का कमेंट्री ऐड करना है, खुद बोलना है। या दोस्तों बहुत लोग तो डबिंग करते हैं, मतलब कि उस वॉइस को चेंज कर लेते हैं, वहाँ पर दूसरा वॉइस लगा देते हैं और बहुत ही आसानी से और चालाकी से अपने वीडियो को अपलोड कर देते हैं यूट्यूब पर, वहाँ से पैसे भी कमाते हैं और ये मोनेटाइज भी हो जाएगा चैनल। क्योंकि दोस्तों यूट्यूब उसकी जो पॉलिसी है, रीयूज पॉलिसी है, उसमें कहता है साफ-साफ कि अगर आप ऐसा करते हैं तो आपका जो मोनेटाइज है वो ऑन हो जाएगा और वहाँ से आप पैसे भी कमा सकते हैं। ऐसे कंटेंट जो फैक्ट वाले कंटेंट होते हैं बहुत ज़्यादा व्यूज आते हैं, तो आपको भी ऐसा करना है, फैक्ट वाले कंटेंट ढूंढना है, वीडियो बनाना है, अपलोड कर देना है अपने। और अगली चीज़ कॉपीराइट क्लेम आईडी, ये सभी को नहीं मिलता है। जो बड़े चैनल होते हैं जैसे कि म्यूजिक चैनल हो गया, टी सीरीज हो गया, जी म्यूजिक हो गया, ऐसे बहुत सारे हैं, उनको कॉपीराइट क्लेम का एक ऑप्शन दिया जाता है। मतलब कि कॉपीराइट मैं आपको समझा देना चाहता हूँ क्लेम क्या होता है। जैसे कि टी सीरीज ने एक अपना वीडियो बनाया, एक सॉन्ग म्यूजिक बनाया, तो होता क्या है कि जैसे अपलोड करता है तो यूट्यूब समझ लेता है कि ये म्यूजिक, ये सॉन्ग उनका है, टी सीरीज़ का है, वो अपने डाटाबेस में सेव कर लेता है। अगर कोई दूसरा अपलोड करने जा रहा है उसका म्यूजिक टी सीरीज़ का, तो उसे तुरंत कॉपीराइट क्लेम आ जाता है, तुरंत आता है। जैसा कि आप वीडियो अपलोड करते होंगे उसके बाद 95% होने के बाद 5% जो बचता है उसमें थोड़ा सा प्रोसेसिंग होता है। वो समझता है कि आपके वीडियो में कोई ऐसा चीज़ नहीं है जो कॉपीराइट है, दूसरे का है और आप यूज़ कर रहे हैं। पहले आपके वीडियो को पूरा चेक करता है। चेक करने के बाद अगर आपके वीडियो में कोई म्यूजिक रहेगा या दूसरे का रहेगा तो तुरंत कॉपीराइट क्लेम आपके वीडियो में आ जाएगा। आपका वीडियो डिलीट नहीं होगा, स्ट्राइक नहीं आएगा, सिर्फ कॉपीराइट क्लेम आएगा, डॉलर का साइन कट जाएगा।
अब मतलब कि जो टी सीरीज़ का म्यूजिक रहेगा उसके पास पैसा चला जाएगा, आपका वीडियो रहेगा, जो आपको मोनेटाइज रहेगा वीडियो वो पैसा टी सीरीज़ को चला जाएगा। कॉपीराइट क्लेम सभी चैनल को नहीं मिलता दोस्तों, बहुत ही कम चैनल को मिलता है। और कुछ ऐसे भी वेबसाइट है जहां से आप फ्री में यूज कर सकते हैं, उनका कंटेंट, वीडियो, फोटो सब यूज कर सकते हैं और ये सब फ्री में रहता है। अगर आप गूगल पे जाएंगे, वहां पर सर्च करेंगे विकीमीडिया, तो नीचे आएंगे, यहाँ पर देख सकते हैं विकीमीडिया कॉमन का ऑप्शन है। अगर आप यहाँ पर क्लिक करते हैं, इसके अंदर जो भी फुटेज या दोस्तों फ़ोटो रहेंगे आप यूज़ कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर नीचे देख सकते हैं पिक्चर ऑफ द डे, इसको आप यूज़ कर सकते हैं अपने वीडियो में। नीचे आते हैं, यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको नीचे बहुत सारे कैटेगरी मिल जाएंगे और ऊपर आप सर्च भी कर सकते हैं जिस कैटेगरी का आप वीडियो और फोटो चाहते हैं। बस एक चीज़ आपको ज़रूर ध्यान देना होगा कि जब भी आप ऐसा करते हैं और यूज़ करते हैं दूसरे का कंटेंट, आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में लिख देना है एक डिस्क्लेमर, ये एजुकेशन पर्पज़ के लिए यूज़ कर रहा हूँ कंटेंट। बस दोस्तों वीडियो में इतना ही। अगर आपको कोई कमेंट है या सवाल पूछना चाहते हैं तो नीचे कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा, मैं आपके लिए उत्तर ज़रूर दूंगा। फिर से मिलते हैं ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ।